हेलो दोस्तो नो मोर की एक और नई और इंट्रेस्टिक वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से नासा ट्राई कर रहा है एक स्पेस क्राफ्ट को एस्ट्रोइड के साथ में टकराने की और उन्होंने इस प्रोजेक्ट का नाम रखा है DART DART का क्या मतलब है? DART का मतलब है Double Direction Asteroid Test और इस टेस्ट के द्वारा जो की September 26 को किया जाना है वो ये चेक करना चाहते हैं कि क्या हम किसी Asteroid की Direction को बदल सकते हैं आपको इस बारे में क्या लगता है? कमेंट सक्षन में ज़रूर बताईएगा और ऐसा करके NASA होने वाले फ्यूचर में किसी भी तरीके की Asteroid से होने वाली दुरगटना से हमें बचाने की कोशिस करना चाहता है ऐसी जानकाली के लिए हमारी चेर्ट को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो